नमस्कार दोस्तों, आपके साथ मैं Vikas Kumawat layer three education में आप सभी का स्वागत करता हूं। और जैसा कि आप सभी को पता होगा कि कल हमने साइंस की पहली क्लास पढ़ी थी और जिसमें हमने 2018 में जो जेल प्रहरी की एग्ज़ाम हुई थी उसके महत्वपूर्ण हमने क्वेश्चन किए थे। ठीक है दोस्तों, तो आज इसी प्रकार हम कुछ प्रीवियस क्वेश्चन आज भी सोल्व करेंगे और उनके कॉन्सेप्ट समझेंगे। तो वीडियो को अंत तक देखें और मेरे द्वारा पूछे गए क्वेश्चन का आंसर भी जरूर दें। तो दोस्तों, आज का हमारा सबसे पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा प्रकाश का सबसे अच्छा स्रोत है जो कम से कम ऊर्जा की खपत करता है? तो दोस्तों, आप सभी को इसका आंसर पता होगा कि इनमें से ऐसा कौन सा उपकरण है जो प्रकाश का सबसे अच्छा स्रोत है, तो वह होता है एलईडी। क्या होता है दोस्तों? वह होता है एलईडी। और अगर हम बात करें एलईडी की, तो एलईडी का फुल फॉर्म होता है लाइट इमिटिंग डायोड। ठीक है दोस्तों, क्या होता है? लाइट इमिटिंग डायोड। आपको ध्यान में रखना है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। और दोस्तों इसी प्रकार एक और होता है एलसीडी। इसका फुल फॉर्म भी एग्जाम में कई बार पूछा जाता है। इसका फुल फॉर्म होता है लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले। ठीक है, तो आपको इसका नाम भी ध्यान में रखना है और एलईडी का भी ध्यान में रखना है। एलईडी का होता है लाइट इमिटिंग डायोड और एलसीडी का होता है लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले। ठीक है दोस्तों, फिर बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। फिर हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक उभयलिंगी फूल में मौजूद चार भ्रमी निम्न है। ठीक है, बायसेक्सुअल फ्लावर की बात हो रही है। तो दोस्तों ये जो बायसेक्सुअल फ्लावर होते हैं इनमें पुष्पकोश, पुमंग, दलपुंज और जायांग, ठीक है, ये चारों चीजें, सॉरी ये पांचों चीजें पाई जाती है। ठीक है, ध्यान में रखना है आपको, पुष्पकोश, पुमंग, दलपुंज और जायांग। तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड। ठीक है, जब हम डिटेल में पढ़ेंगे उभयलिंगी फूल के बारे में, जब फ्लावर को हम पढ़ेंगे तो उस टाइम पे और भी बातें अच्छे से क्लियर हो जाएगी। फिर इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक निश्चित पैटर्न में एक ही खेत में एक साथ दो या दो से अधिक फसलों को उगाना निम्न में से क्या कहलाता है? ठीक है दोस्तों, मान लो कोई एक खेत है, ये एक खेत है और एक ही पैटर्न में एक खेत में दो फसलें उगाना, ठीक है, दो या दो से भी अधिक फसलें उगाना, इनमें से क्या कहलाता है? तो दोस्तों जब हम एक ही खेत में दो या दो से अधिक फसलें जब उगाते हैं तो उसे बोला जाता है इंटरक्रॉपिंग। ठीक है, अंतर फसल। क्या बोला जाता है दोस्तों? इंटरक्रॉपिंग, अंतर फसल। तो हमारा आंसर हो गया ऑप्शन नंबर फोर। ध्यान में रखना है, कई एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है।
फिर इसके बाद दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक गोताखोर एक स्विमिंग पूल को पार करने में सक्षम है, इसके द्वारा पदार्थों के कणों का कौन सा विशेष गुण प्रदर्शित होता है? ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन में क्या पूछा जा रहा है कि एक गोताखोर है जो एक स्विमिंग पूल को पार करने में सक्षम है, तो इसके द्वारा पदार्थों के कणों का कौन सा विशेष गुण प्रदर्शित हो रहा है? तो दोस्तों स्विमिंग पूल में जो पानी भरा होता है उसमें गोताखोर क्या हो रहा है, तैरने में सक्षम है। तो अब हमें ऑप्शन पढ़ के इसका आंसर देना है। तो इसका ऑप्शन फर्स्ट है, पानी में अंतरा आणुक आकर्षण बल प्रबल है। तो ये जो दोस्तों जो अंतरा आणुक आकर्षण बल होता है यह दो कणों के बीच होता है, किसी भी पदार्थों के कणों के बीच लगने वाला बल अंतराणुक बल कहलाता है। तो दोस्तों ये जो अंतराणुक बल है अगर यह प्रबल होगा तो क्या होगा, पानी कठोर होगा। कैसा होगा, पानी कठोर का मतलब ये है कि उसके कणों के बीच में ज़्यादा फोर्स होगा और किसी भी व्यक्ति को उस पानी में तैरने में दिक्कत होगी। तो यह आंसर गलत है। फिर सेकंड ऑप्शन पढ़ते हैं, पानी में अंतराणुक बल कमजोर है। तो दोस्तों जब पानी में अंतराणुक बल कमजोर होगा तो क्या होगा कि कोई भी व्यक्ति जब उस पानी में तैरेगा तो उसे तैरने में बहुत आसानी होगी। तो हमारा आंसर क्या हो गया दोस्तों, हमारा आंसर हो गया ऑप्शन नंबर टू। ठीक है, फिर हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, वाहन के पश्च दृष्टि दर्पणों रियर व्यू मिरर को निर्मित करना चाहिए। ठीक है दोस्तों, तो जो ये वाहन में जो पीछे का दृश्य देखने के लिए जो कांच लगाए जाते हैं वह कैसा प्रतिबिंब बनाते हैं। ठीक है दोस्तों, तो जल्दी आंसर करिए, कैसा प्रतिबिंब बनाते हैं। तो जो हमारे वाहनों में जो ड्राइवर सीट के साइड में जो ग्लास लगे होते हैं वह वह जो प्रतिबिंब बनाते हैं वह होता है छोटा। ठीक है, हमें जो पीछे आ रहे वाहन वो छोटे दिखाई देते हैं। आभासी और कैसा सीधा प्रतिबिंब बनाते हैं, कैसा बनाते हैं, छोटा, आभासी और सीधा प्रतिबिंब बनाते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर मैं आपसे क्वेश्चन करूंगा, या आज का आपका पहला क्वेश्चन है कि ये जो दर्पण लगा होता है रियर व्यू मिरर, ये कौन सा दर्पण होता है, अवतल दर्पण या उत्तल दर्पण। ठीक है दोस्तों, इसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना है। और दोस्तों मैंने आपसे एक कल क्वेश्चन पूछा था कि जो हमारी मानव आंख होती है, ठीक है, हमारी जो आई होती है उसमें कौन सा लेंस लगा होता है, तो उसका आंसर है दोस्तों उत्तल लेंस। ठीक है, कौन सा लेंस लगा होता है, तो हमारी आंख में उत्तल लेंस लगा होता है।
फिर हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायुमंडलीय नाइट्रोजन पौधों और पशुओं द्वारा सीधे नहीं ली जा सकती। मृदा में उपस्थित कुछ जीवाणु और नीले हरे शैवाल नाइट्रोजन को नाइट्रोजन के अवशोषक रूपों में परिवर्तित करते हैं, जैसे कि, ठीक है दोस्तों, तो जो वायुमंडल में नाइट्रोजन होती है उसे क्या करते हैं, जो पौधे और पशु हैं वह सीधे ग्रहण नहीं कर सकते, इसीलिए कुछ मृदा में कुछ जीवाणु विषाणु ऐसे उपस्थित होते हैं जो नाइट्रोजन को उनके नाइट्रोजन अवशोषक के रूपों में परिवर्तित कर देते हैं। तो दोस्तों ये जो नाइट्रोजन के अवशोषक के रूप होते हैं यह होता है नाइट्राइट्स और नाइट्रेट्स। ठीक है, दो रूप होते हैं, कौन कौन से, एक तो होता है नाइट्राइट्स और दूसरा होता है नाइट्रेट्स। तो हमारा आंसर क्या हो गया, हमारा आंसर हो गया ऑप्शन फर्स्ट। फिर हमारा इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, गर्मियों के मौसम में घर की ऊपरी और बाहरी सतह को सफेद रंग दिया जाता है क्योंकि, ठीक है दोस्तों, जैसा कि हमने देखा होगा कि गर्मियों के मौसम में जो हमारे घर की ऊपरी और बाहरी सतह होती है उन पर सफेद कलर कर दिया जाता है, तो यह किसके लिए किया जाता है? तो दोस्तों इसका आंसर बहुत इजी है, आप सभी को पता होगा कि जब गर्मी होती है तो हमें गर्मी से बचाव करना होता है, और गर्मी से बचाव जब करेंगे जब हम ऐसा कलर लगाएँ जो गर्मी को कम से कम अवशोषित करे और ज़्यादा से ज़्यादा परावर्तित करे। ठीक है दोस्तों, ज़्यादा से ज़्यादा जो ऊष्मीय ऊर्जा आ रही है, हीट रे आ रही है, उनको क्या करे, रिफ्लेक्ट करे, तो वो होता है सफ़ेद रंग। ठीक है दोस्तों, तो अब हम ऑप्शन के हिसाब से आंसर देंगे। तो पहला है सफ़ेद सतह अधिक ऊष्मा ऊर्जा परावर्तित करती है और कम ऊर्जा ऊष्मा ऊर्जा अवशोषित करती है। ठीक है दोस्तों, तो हमारा आंसर क्या हो गया, तो हमारा आंसर हो गया ऑप्शन फर्स्ट। ठीक है दोस्तों, तो ऐसे इस प्रकार से आपको व्यापम के क्वेश्चन पढ़ना है। क्वेश्चन पढ़ने के बाद भले ही क्वेश्चन ऐसा लग रहा हो कि क्वेश्चन हमें नहीं आता हो, तो भी आप व्यापम की एग्जाम में एक बार ऑप्शंस जरूर पढ़ लें, क्योंकि 90% चांस होते हैं कि आप ऑप्शन से भी क्वेश्चन सोल्व कर पाएं। ठीक है दोस्तों, तो साइंस के ऑप्शन जो हैं वो आप जरूर देखें, जिससे आपके जो क्वेश्चन में जो कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं हो पा रहे हैं वो आपके ऑप्शन को देखकर हो सकते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और वसा का पाचन रिक्त स्थान की क्रिया से पूरा होता है। ठीक है दोस्तों, जल्दी आंसर बताइए और इस क्वेश्चन पर स्टार लगा लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, इनका पाचन किसकी क्रिया से पूरा होता है? तो जल्दी से आंसर दीजिए दोस्तों, किसके द्वारा होता है? तो यह होता है आंत्र रस के द्वारा। ठीक है, इंटेस्टिनल जूस के द्वारा, आंत्र रस। ठीक है, अब बात होती है कि यह आंत्र रस जो है यह कहां से निकलता है? तो यह निकलता है कहां से? छोटी आंत से। कहां से निकलता है दोस्तों? छोटी आंत से निकलता है। अब बात करें हम छोटी आंत की, तो छोटी आंत में, अब यहाँ से आपको पता चल गया होगा कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और वसा का पाचन कहाँ पर होता है, छोटी आंत में। और छोटी आंत की लंबाई कितनी होती है, जल्दी से आंसर दीजिए। छोटी आंत की लंबाई होती है छह से सात मीटर। कितनी होती है दोस्तों? छह से सात मीटर जो हमारी छोटी आंत होती है उसकी लंबाई होती है। अब दोस्तों मैं आपको यहाँ पर एक और फैक्ट बता दूं कि जो आंत्र रस होता है यह हमारे शरीर से, मतलब हमारी छोटी आंत से निकलता है और प्रतिदिन लगभग दो लीटर, ठीक है, कभी इसकी मात्रा आपसे पूछ ली जाए तो प्रतिदिन कितना निकलता है, लगभग दो लीटर। अब दोस्तों यहाँ पर मैं आपको एक कॉन्सेप्ट समझाना चाहता हूँ कि अभी मैंने बताया कि जो आपकी छोटी आंत है उसकी लंबाई कितनी हो गई, तो छोटी आंत की लंबाई है कितनी, छः से सात मीटर। कितनी है, छः से सात मीटर है। और जो बड़ी आंत होती है उसकी लंबाई कितनी होती है, तो बड़ी आंत की लंबाई होती है एक से डेढ़ मीटर। कितनी होती है, एक से डेढ़ मीटर। अब आप मुझे समझाएं कि जो ये छोटी आंत है इसकी लंबाई ज़्यादा और बड़ी आंत की लंबाई कम, तो ऐसा क्यों? तो दोस्तों हम समझते हैं कि जो छोटी आंत होती है उसकी जो त्रिज्या होती है, जो छोटी आंत का जो डायमीटर होता है, ठीक है, छोटी आंत का जो व्यास होता है वह कम होता है, इसलिए उसे छोटी आंत कहा जाता है। और जो बड़ी आंत होती है उसका डायमीटर कैसा होता है, ज़्यादा होता है, इसलिए उसे बड़ी आंत कहा जाता है। तो आपको ध्यान में रखना है, आप इस प्रकार कंफ्यूज ना हो जाएं, इसलिए मैंने आपको यहाँ पर बता दिया। तो इनकी लंबाई ध्यान में रखना है, छोटी आंत की लंबाई होती है कितनी, छः से सात मीटर, और बड़ी आंत की लंबाई होती है एक से डेढ़ मीटर। और आंत रस कहाँ से निकलता है, छोटी आंत से निकलता है। फिर हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुछ लवण वातावरण से जल को अवशोषित करते हैं और उसमें घुल जाते हैं, इन लवणों की निम्न विशेषताएं हैं। ठीक है दोस्तों, आ, क्या करते हैं, कुछ सॉल्ट ऐसे होते हैं जो एटमॉस्फेयर से क्या करते हैं, जो वाटर वेपर है उसको अवशोषित कर लेते हैं और उसमें डिसॉल्व हो जाते हैं। तो दोस्तों ऐसे जो सॉल्ट होते हैं उसे या इस क्रिया को क्या कहते हैं, तो इसे कहते हैं प्रस्वेदन। क्या कहते हैं दोस्तों, इसे कहा जाता है, हमारा आंसर है ऑप्शन थर्ड, इसे कहा जाता है प्रस्वेदन। ठीक है, अब मैं आपको बता दूं कि प्रस्वेदन जो होता है वह यही क्रिया होती है कि लवण क्या करेंगे, सॉल्ट क्या करेगा, वातावरण से, वातावरण में जो जल उपस्थित है उसे अवशोषित कर लेगा और उसमें घुल जाएगा। ठीक है दोस्तों, और मैंने जैसा कि आपको कल भी बताया था, एक मैंने अभिक्रिया बताई थी जिसमें उत्पाद बन रहा था सॉल्ट, ठीक है, लवण उत्पाद बन रहा था। तो अब आप, आपको मैं याद दिला देता हूं कि कल हमने किस प्रकार से वह अभिक्रिया बनाई थी। तो हमने कल क्या किया था कि जब अम्ल, ठीक है दोस्तों, अम्ल और क्षार की अभिक्रिया करवाई थी। अम्ल और क्षार की अभिक्रिया करवाई थी तो हमें क्या मिला था? हमें मिला था लवण, सॉल्ट, और उसी के साथ क्या रिमूव हुआ था? तो वो हुआ था जल। ठीक है दोस्तों, तो लवण और जल कब निकलता है? अम्ल और क्षार की क्रिया कराने पर। तो अगर एग्जाम में क्वेश्चन आपसे ये भी पूछा जाए कि लवण कब बनता है, तो लवण बनता है जब अम्ल, एसिड और बेस की क्रिया कराई जाती है। ठीक है दोस्तों, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक रासायनिक परिवर्तन की विशेषताओं के संदर्भ में असत्य कथन का चयन करें। ठीक है दोस्तों, तो एक रासायनिक परिवर्तन है, एक मतलब ये पूछ रहा है कि, कि जो केमिकल रिएक्शन होती है उनमें इनमें से कौन सा एक ऐसा कथन है जो गलत होता है। तो हम ऑप्शन पढ़ते हैं, उत्पादों की विशेषताओं का अभिकारकों से अलग होना। ठीक है दोस्तों, तो ये सही है क्योंकि उत्पादक अलग हो सकता है और अभिकारक अलग हो सकता है। तो मैं आपको यहाँ बता दूं कि जो अभिकारक होता है वो क्या होता है कि अभिकारक यानी कि जो हमने किसी उत्पाद को बनाने के लिए प्रयोग में लिया है, जो उस अभिक्रिया में भाग लेता है वो क्या कहलाता है? अभिकारक कहलाता है। तो अभिकारक जो होता है, जो अभिकारक होता है उसकी विशेषता उत्पाद की विशेषता से अलग हो सकती है। अब मैं आपको बताता हूं कि कैसे अलग हो सकती है। तो मान लो कि हम हाइड्रोजन, ठीक है, और ऑक्सीजन को मिलाते हैं। ठीक है, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को जब हम मिलाएंगे तो हमें क्या मिलेगा? हमें मिलता है H2O। क्या बनता है? यहां पर बनता है H2O। तो दोस्तों यहां पर क्या बना? जल। अब जो ये जल जो है यह क्या बना है? उत्पाद, और यह दोनों क्या है? हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, तो यह है अभिकारक। अब ये जल की विशेषता हाइड्रोजन से भिन्न है और ऑक्सीजन की विशेषता भी हमारे जल से भिन्न है। तो इस प्रकार यहाँ पर क्लियर होता है कि उत्पादों की विशेषता जो है वह अभिकारक से अलग हो सकती है। तो ये बिल्कुल सही है, हमें तो गलत चुनना है। फिर नेक्स्ट है नए पदार्थ का निर्माण करना, तो बिल्कुल नए पदार्थ का निर्माण, अभी देखा हमने ऑक्सीजन और हाइड्रोजन को मिलाया तो जल बन गया। फिर होता है अभिक्रिया के दौरान उष्मा पैदा करना। तो दोस्तों क्या होता है कि अभिक्रिया, मान लो कोई भी रासायनिक अभिक्रिया हो तो उसमें या तो उष्मा निकल भी सकती है या उष्मा की जरूरत भी पड़ सकती है। तो ये कहना गलत है कि सिर्फ उष्मा पैदा ही की जाती है। तो हमारा आंसर क्या हो गया? हमारा आंसर हो गया ऑप्शन नंबर थर्ड, अभिक्रिया के दौरान उष्मा पैदा करना। ठीक है दोस्तों, तो हमारा आंसर हो गया ऑप्शन थर्ड। फिर हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि मोस्ट मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, मानव कान के लिए श्रव्य आवृत्ति की सीमा निम्न होती है। ठीक है, for human ear the range of audible frequency is, यानी कि श्रव्य आवृत्ति, श्रव्य का मतलब होता है सुनना, ठीक है, ऑडियोबल। तो ऐसी कौन सी जो ध्वनि होती है जो हमारे मानव कान सुन सकते हैं उसकी आवृत्ति क्या होती है? तो दोस्तों ये होती है 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज के मध्य। ठीक है, तो हमारा आंसर हो गया ऑप्शन नंबर थर्ड, 20 हर्ट्ज से कहां तक? 20,000 हर्ट्ज। और इन्हीं तरंगों को बोला जाता है श्रव्य तरंग। क्या कहला जाता है? श्रव्य तरंग। और दोस्तों एक होती है अश्रव्य तरंग। कौन सी तरंग? एक होती है क्या? अश्रव्य तरंग। और अश्रव्य जो तरंग होती है उनकी जो आवृत्ति होती है वो होती है बीस बीस हर्ट्ज से कम। कितनी होती है? 20 हर्ट्ज से कम। और इसके बाद होती है पराश्रव्य तरंगे। ठीक है दोस्तों, पराश्रव्य तरंगे जो होती है उनकी आवृत्ति होती है बीस हजार हर्ट्ज से भी अधिक, जो हमारे मानव कान नहीं सुन सकते। अश्रव्य तरंगों को भी हमारे कान नहीं सुन सकते और पराश्रव्य तरंगों को भी हमारे कान नहीं सुन सकते। पराश्रव्य तरंगों को सुन सकते हैं कौन? कुत्ते, बिल्ली, चमगादड़ आदि, ये पराश्रव्य तरंगों को सुन सकते हैं। फिर हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो आवेशित निकायों को 10 सेंटीमीटर की दूरी पर रखा जाता है, उन दोनों के बीच कार्यरत बल निम्न है। ठीक है दोस्तों, तो दो कोई निकाय है जिनको 10 सेंटीमीटर की दूरी पर रखा गया है और उनके बीच, और कौन से निकाय हैं? आवेशित निकाय हैं। ठीक है, तो उनके बीच कौन-कौन से बल कार्य करेंगे? तो सबसे पहले हमारा ऑप्शन है गुरुत्वीय बल, जो कि लगेगा, क्योंकि गुरुत्वाकर्षण का नियम कहता है कि किन्हीं भी दो पिंडों के मध्य लगने वाला बल गुरुत्व गुरुत्वीय बल कहलाता है। तो गुरुत्वीय बल लगेगा और वह कौन से हैं? आवेशित कण हैं, तो उसमें स्थिर विद्युत बल भी लगेगा। तो हमारा आंसर हो गया ऑप्शन फर्स्ट। ठीक है, गुरुत्वीय बल और स्थिर विद्युत बल दोनों, उन दोनों निकायों के बीच ये दोनों बल लगेंगे। फिर हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, समुद्री समीर कब चलती है? ठीक है, when does the sea breeze occur, यानी जो समुद्री समीर होती है वह कब चलती है? तो यह जो समुद्री समीर होती है यह होती है क्या कि यह दिन में चलती है। कब चलती है दोस्तों? दिन में। ठीक है, दोपहर में चलती है, दिन में चलती है। अब बात करते हैं कि दिन में यह क्यों चलती है। तो दिन में क्या होता है दोस्तों कि भूमि जो है वह गर्म हो जाती है और उसके कारण भूमि पर दाब भी क्या हो जाता है, कम हो जाता है, और उसी के चलते दाब कम हो जाता है और फिर समुद्र की हवाएं, समुद्र की सतह पर दाब क्या है ज्यादा और भूमि की सतह पर दाब क्या है कम, और हमें पता है कि हवाएं अधिक दाब से कम दाब की ओर प्रवाहित होती है। तो दिन में समुद्र से जो हवाएं हैं वह कहां पर आती है, भूमि में, और इन्हें कहा जाता है समुद्री समीर। ठीक है, और ये कब चलती हैं? तो यह चलती है दिन में, दोपहर के समय यह चलती है।
फिर हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सजातीय मिश्रण है? ठीक है दोस्तों, सबसे पहले तो सजातीय मिश्रण होमोजेनियस मिक्सचर के बारे में समझ लो। तो सजातीय मिश्रण क्या होता है कि कोई भी विलयन में जितने भी जिसके उसके कण होते हैं, हम उनको अलग-अलग नहीं देख सकते, उसे क्या कहा जाता है? सजातीय मिश्रण कहा जाता है। तो इसका आंसर होगा, हम ऑप्शन पढ़ते हैं, पहला है स्टार्च विलयन, दूसरा है पानी में छाछ, तीसरा है पानी में चीनी और चौथा है नाले का पानी। तो इसका सही आंसर होगा पानी में चीनी। ठीक है दोस्तों, जब हम पानी में चीनी घोल देते हैं तो हम उसके कणों को फिर अलग-अलग नहीं देख सकते। ठीक है, तो इसी प्रकार हमारा आंसर हो गया ऑप्शन नंबर थर्ड, पानी में चीनी। अब दोस्तों ध्यान से नेक्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करना, ग्राफ से क्वेश्चन है जो कि एग्जाम में पूछा जाता है। तो जितने भी ग्राफ हैं, मैं आपको जब हम डिटेल में पढ़ेंगे इन टॉपिक के बारे में तो मैं आपको बता दूंगा। अभी ये एक छोटा सा ग्राफ है तो इसको समझ लो, बहुत ईजी है। अगर आपने कभी ग्राफ पढ़े होंगे तो बहुत ही ईजी है। ठीक है, तो हमारा क्वेश्चन है, दिया गया दूरी समय ग्राफ दर्शाता है। ठीक है दोस्तों, कौन सा ग्राफ है? तो यह है दूरी और समय का ग्राफ। तो अब हम बात करें कि इस दूरी समय ग्राफ में क्या हो रहा है, तो दोस्तों ग्राफ को समझ लो, आपको आंसर ऐसे ही समझ में आ जाएगा। तो ये क्या है, इधर क्या बता रहा है, तो इधर हमको टाइम बता रहा है और इधर डिस्टेंस बता रहा है। ठीक है दोस्तों, तो अब क्या होगा कि देखो यहाँ पर, यहाँ पर डिस्टेंस क्या है, कांस्टेंट है। यहाँ पर डिस्टेंस बढ़ रही है क्या, डिस्टेंस एक पॉइंट पर क्या हो गई है, कांस्टेंट। अब डिस्टेंस नहीं बढ़ रही है, तो अगर डिस्टेंस नहीं बढ़ रही होगी तो कोई भी वस्तु क्या अपने एक स्थान से दूसरे स्थान तक जा रही होगी? बिल्कुल नहीं जा रही होगी, क्योंकि डिस्टेंस तो बढ़ ही नहीं रही है। तो अब हमारा आंसर पढ़ते हैं। ठीक है, तो पहला ऑप्शन है परिवर्तनीय वेग के साथ चल रहा है, तो वेग तो है ही नहीं क्योंकि डिस्टेंस तो कुछ हो ही नहीं रही है, बढ़ ही नहीं रही है, तो पहला ऑप्शन गलत हो जाता है। फिर दूसरा ऑप्शन है निरंतर वेग के साथ चल रहा है एक निकाय, तो बिल्कुल नहीं, वेग तो है ही नहीं। फिर उसके बाद में ऑप्शन नंबर थर्ड विश्राम पर एक निकाय, तो बिल्कुल सही आंसर है जो वस्तु है, ये जो निकाय है, ये जो ग्राफ दे रखा है, यह एक विश्राम निकाय है। कैसा है? विश्राम, रेस्ट में है। ठीक है, क्योंकि डिस्टेंस तो नहीं बढ़ रही है, इसलिए क्या है, यह विश्राम में है। फिर इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक आयन एक्स टू प्लस, ठीक है, में 18 इलेक्ट्रॉन और 20 न्यूट्रॉन है। क्या है? 18 इलेक्ट्रॉन है और 20 न्यूट्रॉन है।
तत्व का नाम बताइए। ठीक है दोस्तों, तो अब सबसे पहले तो हम ऐसे तत्व को हमें जितने भी तत्व हैं उनमें से हमें याद करना होगा कि 20 न्यूट्रॉन वाला तत्व कौन सा है। ठीक है दोस्तों, न्यूट्रॉन कितने होना चाहिए? 20। तो अब मुझे ध्यान में आ रहा है कि एक होता है क्या? कैल्शियम। ठीक है, कैल्शियम का कितना होता है? परमाणु क्रमांक 20 और परमाणु भार 40। तो अब दोस्तों अगर हम यहाँ पर देखें कि ये जो क्या है, ये इलेक्ट्रॉनों की संख्या है, तो इलेक्ट्रॉन इसमें कितने हैं? 20, पर यहाँ पर कितने बता रहा है? 18, परंतु यहाँ पर क्या है? 2 प्लस, यानी कि उसमें से 2 इलेक्ट्रॉन निकल गए। ठीक है, तो अगर कैल्शियम में से 2 इलेक्ट्रॉन यहाँ पर 2 प्लस लगा दें, कैल्शियम 2 प्लस अगर हम लिख दें, तो इसमें 20 में से कितने चले गए? 2 इलेक्ट्रॉन, तो बचे कितने? 18। तो यहाँ पर कितना हो जाएगा? 18। अब बात करते हैं कि 20 न्यूट्रॉन होना चाहिए, तो न्यूट्रॉन को कैसे निकालते हैं? परमाणु भार में से परमाणु क्रमांक को माइनस कर दो, यानी 40 में से 20 को माइनस कर दो, तो कितने बचेंगे? 20। ठीक है, तो न्यूट्रॉन कितने हो गए? 20। तो न्यूट्रॉन तो वही रहेंगे, सिर्फ निकले क्या है? इलेक्ट्रॉन। तो इलेक्ट्रॉन को माइनस कर दिया, कितने इलेक्ट्रॉन? 2 इलेक्ट्रॉन। तो हमारे पास क्या बचे? हमारे पास बचे 18 इलेक्ट्रॉन। तो हमारा आंसर क्या हो गया? हमारा आंसर हो गया कैल्शियम। ठीक है दोस्तों, तो आ, कल की तरह आज भी हमने कई सारे प्रीवियस जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे और उनके कॉन्सेप्ट के बारे में जाना और अच्छे से उनको सॉल्व किए। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। I hope आप सभी को वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें और फिर उसके बाद वीडियो को लाइक भी कर दें। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद, जय भारत।